नमस्कार मित्रों, इस वीडियो में मैं आपको ईवीएम के रिप्लेसमेंट के प्रोटोकॉल के बारे में बताना चाहता हूं। जब भी कोई मशीन ख़राब होती है, बैलेट यूनिट, कंट्रोल यूनिट या वीवीपैट ख़राब होती है, तो हमें ईवीएम का रिप्लेसमेंट कैसे करना है इसके बारे में इस वीडियो में आपको बताया जा रहा है। अगर वास्तविक मतदान शुरू होने के पहले किसी भी समय, चाहे वो कमीशनिंग के समय हो, चाहे वो डिस्पर्सल के समय हो, चाहे वो मॉक पोल के समय हो, किसी भी समय कोई यूनिट ख़राब होती है तो केवल वही यूनिट बदला जाएगा। मेरा कहने का आशय ये है कि यदि इन सारी परिस्थितियों में कंट्रोल यूनिट ख़राब हुई है तो केवल कंट्रोल यूनिट बदला जाएगा, बैलेट यूनिट ख़राब हुई है तो केवल बैलेट यूनिट बदला जाएगा, और अगर वीवीपैट ख़राब हुआ है तो केवल वीवीपैट बदला जाएगा। बाकी की जो प्रोसेस है वो सेम रहेगी। ध्यान देंगे कि जो मशीनें रिप्लेस हो रही हैं उनकी सूचना आपको अभ्यर्थियों को देनी होगी कि ये मशीनें रिप्लेस हुई हैं। वास्तविक मतदान के दौरान रिप्लेसमेंट का प्रोसेस थोड़ा सा अलग है, इसको गंभीरता से ध्यान दीजिएगा। वास्तविक मतदान के दौरान यदि कंट्रोल यूनिट या बैलेट यूनिट खराब होता है तो आपको कंट्रोल यूनिट, बैलेट यूनिट और वीवीपैट का पूरा सेट चेंज करना होगा और प्रत्येक अभ्यर्थी के लिए एक वोट डाल करके मॉक पोल भी करना होगा। मॉक पोल करने के पश्चात कंट्रोल यूनिट से मॉक पोल डेटा को डिलीट करना, वीवीपैट ड्रॉप बॉक्स से वीवीपैट पेपर स्लिप्स को बाहर निकाल करके मॉक पोल के निर्देशानुसार समस्त कार्रवाइयाँ सुनिश्चित करना एवं मॉक पोल का सर्टिफिकेट भरना आवश्यक होगा। लेकिन यदि वास्तविक मतदान के दौरान वीवीपैट खराब होता है तो आपको केवल वीवीपैट बदलना है और कोई भी मॉक पोल करने की आवश्यकता इस परिस्थिति में नहीं है। यदि वास्तविक मतदान के दौरान या मॉक पोल के दौरान किसी भी स्थिति में अगर सीयू में पावर कम दिखा रहा है, अर्थात पावर पैक बैटरी लो दिखा रहा है, तो उस कंडीशन में आपके पास विकल्प है कि आप पावर पैक चेंज कर सकते हैं। ये पावर पैक आपको आपके सेक्टर ऑफिसर से मिलेगा। सेक्टर ऑफिसर के माध्यम से संपर्क करके आप पावर पैक प्राप्त करेंगे और सेक्टर ऑफिसर और मतदान अभिकर्ताओं की उपस्थिति में आप आरओ द्वारा सील किया गया बैटरी सेक्शन ओपन करेंगे और वहां पर नया पावर पैक रिप्लेस करने के पश्चात आप फिर से उस सेक्शन को सील करेंगे अपने सीलिंग से सेक्टर ऑफिसर की उपस्थिति में। जब आप पावर पैक बदलते हैं तो आपको प्रिसाइडिंग ऑफिसर की पोल डे रिपोर्ट का भाग दो भरना अनिवार्य होगा। इसमें सेक्टर ऑफिसर भी हस्ताक्षर करेंगे और आपका भी इसमें सिग्नेचर होगा, साथ ही मतदान अभिकर्ता भी इसमें सिग्नेचर करेंगे। तो भाग दो अनिवार्य रूप से आप भरेंगे जब भी आप पावर पैक रिप्लेस कर रहे हैं सीयू का। तो इस स्थिति में किसी भी तरह का मॉक पोल करने की आवश्यकता नहीं रहेगी। केवल ये ध्यान रखना ज़रूरी है कि जब आप पावर पैक को निकाल रहे हैं, लो बैटरी वाले पावर पैक को या नया बैटरी लगा रहे हैं, उस समय आपके कंट्रोल यूनिट का जो पावर पैक है, ऑन ऑफ स्विच है, वो ऑफ की स्थिति में होना चाहिए। किसी भी स्थिति में ऑन कंडीशन में आप पावर पैक को निकालेंगे या रिप्लेस नहीं करेंगे। ऑफ करने के उपरांत ही ये कार्रवाई आप सुनिश्चित करेंगे। इसी तरह से यदि वीवीपैट का पावर पैक लो होता है, ख़राब होता है या काम नहीं करता है, तो आप किसी भी समय पावर पैक चेंज कर सकते हैं। इसके लिए किसी भी तरह के आपको मॉक पोल करने की आवश्यकता नहीं होगी। जब आपके मतदान केंद्र का आखिरी मतदाता मतदान कर ले या कोई भी मतदाता नहीं है और मतदान के लिए समाप्ति के लिए निर्धारित समय संपन्न हो चुका है और आपने सारी प्रक्रियाएं पूरी कर ली हैं, मतदान मशीनों को आपस में डिस्कनेक्ट कर लिया है स्विच ऑफ करने के उपरांत, उसके बाद आप पावर पैक जो वीवीपैट में लगा हुआ है उसको ज़रूर निकाल दें। मतदान अभिकर्ताओं की उपस्थिति में भी पावर पैक निकालेंगे। सीयू का पावर पैक किसी भी स्थिति में आपको बाहर नहीं निकालना है, केवल वीवीपैट का पावर पैक आप बाहर निकालेंगे और उसको अलग से डिस्ट्रीब्यूशन रिसीविंग सेंटर में आप जमा करेंगे। ईवीएम एवं वीवीपैट के रिप्लेसमेंट के संबंध में इस वीडियो में आपको बताया गया है। अतिरिक्त जानकारी के लिए आप पीठासीन अधिकारी की पुस्तिका का संदर्भ ले सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।